आज जो हम स्नैक बनाएँगे वो देखने से कुछ अलग डिफरेंट टाइप से लगेगा, लेकिन आप वीडियो देखो, बनाने से बहुत ही आसानी से बन जाएगा। ये किस तरह से बना है बोट का शेप, तो और उसके साथ हमने स्नैक्स यूज़ किया है जो कि बहुत ही फाइबर युक्त है, जैसे कि स्प्राउट है और बहुत सारी सब्जियाँ हैं जो कि सैलड के रूप में हम लोग यूज़ करते हैं, मज़ा आ जाएगा। उसके साथ चटनी है और कुछ स्पाइ चाट मसाला, ये सारी चीज़ें हमने यूज़ किया है। तो चलो गाइज़, आज हम ये स्नैक अलग तरीके से है और अलग तरीके से ही इसका टेस्ट का मज़ा भी लेंगे। तो चलो हम लोग बनाते हैं, लेकिन सबसे पहले आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में ज़रूर बताना। और आपने लाइक नहीं करते हो तो पता कैसे चलेगा कि हाँ मैंने इतनी मेहनत किया है तो ये सक्सेस हुआ है या नहीं। तो प्लीज़ लाइक भी करना शुरू कर दो प्लीज़। मेरे लाइक नहीं आता है वीडियो का तो मैं कैसे समझूँगी कि मेरा कैसा है खाना, ये भी जो भी रेसिपी बनाती हूँ। तो चलो बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक कटोरी मैं मैदा लूँगी और देखो जैसे कि एक कटोरी मैदा लिया है तो दो चम्मच सूजी लेंगे, ज़्यादा नहीं लेंगे, ज़्यादा क्रंची हो जाता है और जो हम बनाने जा रहे हैं तो वो बिगड़ जाएगा, इसीलिए ज़्यादा हम सूजी नहीं डालेंगे, बस इतनी बात का ध्यान रखना है। और ये है स्वाद के अनुसार नमक, जो कि पड़ना ही है, बिना नमक का तो कोई भी स्नैक्स हो नहीं सकता है नमकीन। और स्वाद के अनुसार डाल देंगे नमक। और अजवाइन ये है, अजवाइन डाल देते हैं। और इसमें मोयन के लिए दो चम्मच ऑयल डाल देंगे। बस इतना ही चीज़ डालना है हमें। अब इसे पानी डाल के हल्का सा पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं, गूँथ लेते हैं थोड़ी थोड़ी पानी डाल के। और इसमें मैंने सूजी डाला है, तो गूँथने के बाद पाँच या दस मिनट आप छोड़ दो इसको खिलने के लिए, आटा परफेक्ट हो जाएगा स्नैक्स बनाने के लिए। देखा आपने, कोई भी झंझट नहीं है और बहुत ही आसानी से ये रेसिपी बनेगा। स्नैक्स जो भी तैयार होगा एकदम और अलग तरीके से सब लोग भी आश्चर्य करेंगे कि वाह बढ़िया है। मतलब कि हम लोग एक एक समोसा हो गया, ये हो गया, अलग तरीके से तलते जाते हैं ना, तो अलग थोड़ा होना चाहिए ना स्नैक्स में। सामान तो वही रहता है लेकिन हम उसका फॉर्म चेंज कर देते हैं, तो आज हम इसका सिर्फ फॉर्म चेंज किए हैं। और ये है कटोरी मैंने लिया है क्योंकि हमें बोट शेप देना है, तो सारे घरों में ऐसे सबके घरों में रहती है ऐसा कटोरी। अच्छी तरह से इसे हम चिपका देंगे। बस हमारा बोट का शेप बन गया, ये रेडी।
इस तरह से सारे कटोरी में हम आटे को इस तरह से जो भी बनाए हैं बॉल चिपका देते हैं। देखा ना कितना आसानी से ये बना है। इस तरह से मैंने सारे तैयार कर दिए हैं। अब इसको क्या करना है, फॉक लेना है, क्योंकि ये क्या होता है कि खिल कर निकल जाएगा, हमारा तल नहीं पाएगा ऑयल में डालेंगे तो। तो इसको हल्के हल्के से प्रेस कर देंगे कि ये तेल में जाएगा तो खिले नहीं और ये क्रंची हो जाए। बस इसी का ये वे है हमारा तलने का। सारे को हम ऐसे ही कर देंगे फॉक से। अगर फॉक पास में नहीं रहेगा तो आप कोई भी नीडल टाइप से कोई भी चीज़ है ना, उसे आप ये कर दो, चाकू से भी कर सकते हैं आप। हीट को ऑयल कर लेते हैं। अब सारी कटोरी को हम प्रॉपर वे में रखते जाएँगे। देखने से खूबसूरत भी लगता है कि अरे वाह, अब एक अलग टेक्निक है खाना बनाने का और मन भी लगता है। हम लोग बोर हो जाते हैं एक तरह से स्नैक्स तैयार करते करते, तो चलो अलग तरीके से ही तैयार किया जाए। बढ़िया लग रहा है ना, एकदम डीप फ्राई हो रहे हैं कटोरी में, और कटोरी को कोई अंतर नहीं हो रहा है, हमारा जो स्नैक्स है वो फ्राई हो रहा है, देख रहे हो ना। हाँ, लेकिन ध्यान देना, ऑयल है, इसको पलटने वक्त उस कटोरी को निकालना भी है, तो हमने चिमटे का हेल्प लिया है, ये देखो, और आसानी से, बहुत आसानी से वो कटोरी निकल जाता है। जिस जैसे जैसे ये फ्राई होगा ना, कटोरी अपने आप सेपरेट हो जाएगा। अब कोई कोई चिपका रहता है तो उसको आप चिमटे से उसको ऐसे साइड कर दोगे तो आराम से ही हो जाएगा। देखा क्रंची हो गया, क्या मस्त हमारा बोट तैयार हो गया है, है ना क्रंची। चलो अब ये हमारा तल गया है तो अभी इसे हम निकाल लेंगे। और ये देखो, अब इसमें थोड़ा सा स्नैक्स है तो ऐसे खा सकते हैं, ऐसे ख़राब नहीं लगेगा, टेस्ट में कोई ख़राब नहीं, क्योंकि नमक पड़ा है, अजवाइन पड़ा है, लेकिन थोड़ा सा हम इसका टेस्ट चेंज कर देते हैं। तो ये स्प्राउट है मैंने किया है, जो कि हेल्थ के लिए भी बहुत फ़ायदे करता है। और टमाटर है, गाजर है, प्याज है, चॉप किया हुआ धनिया, सारी चीज़ें चॉप किए हुए हैं, थोड़ी हरी मिर्च है, और हमने चटनी तैयार किया जो कि प्रॉपर हम लोग रखते ही हैं चटनी, हरी चटनी और ये सब रहता है। तो तैयार करने में क्या, खाना भी तो ज़रूरी है, ये सब फ़ायदे की चीज़ है। तो स्नैक के साथ करेंगे तो ये और फाइबर युक्त है।
अच्छी तरह से सारे नाव को हम भर देंगे। अगर नाव है तो भरना भी तो चाहिए, नाव तो खाली चाहता नहीं है। इसी तरह से ये भर देंगे हम। आप विश्वास करो, बहुत ही टेस्टी लगेगा इस नाव को खाने में। मैं तो अभी से ही एक्साइटेड हूँ कि फटाफट कब खाने चालू कर दूँगा। आप भी मतलब कि ट्राई करना और कमेंट पे ज़रूर बताना कि आपको ये कैसा लगा टेस्ट रेसिपी। लास्ट में ऊपर से चॉप किया हुआ धनिया हम टॉपिंग कर देंगे। हमें बनाने में भी बहुत मज़ा आया, आपको भी बहुत गारंटी है मज़ा आएगा ये स्नैक्स बनाने में। अब बारी है किसकी, तो चटनी की। तो ये ग्रीन चटनी है, हरी मिर्च डाल के धनिया और नींबू और थोड़ी सी तेल डाल के ये ग्रीन चटनी तैयार किया है। मैक्सिमम हम लोग घर में डेली तैयार करते हैं ग्रीन चटनी। और ये है इमली वाली चटनी। एक बार हम लोग बनाते हैं तो कुछ दिन तक चल जाता है, फ्रिज में रहता ही है। अगर ये इमली की चटनी नहीं है तो आप टोमेटो केचप भी यूज कर सकते हो, इसके साथ वो भी बहुत ही टेस्टी लगेगा। ऊपर से चाट मसाला टॉपिंग कर देंगे, थोड़ा नमक टॉपिंग डाल देंगे, क्योंकि हमने ये सारे साब जो डाले हैं, प्याज है, गाजर, ये सारी चीज़ों में नमक अभी नहीं मिलाया है, चटनी डाला है। तो चाट मसाला और थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे ऊपर से। ये फाइनली हमारा तैयार हो गया है बोट। इसे बोट मठरी बोलते हैं। तो चलो तैयार करो, कोई देरी नहीं करो आप। मुझे तो देख के ही मुंह में पानी आ रहा है फटाफट।